हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कि इस तरीके की कोई संख्या आ जाए और बीच में इक्वल है तो इसको किस प्रकार से हम सोल्व करते हैं। एक जो लेंथी प्रोसेस होता है, सबसे लंबा प्रोसेस होता है, वो ये प्रोसेस होता है कि वृद्धि गुणा करना। इस, इनको जैसे ही पाँच है तो पाँच को इससे, इनसे मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पच्चीस है तो पच्चीस को इससे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। करने के बाद फिर इसका divide करते हैं। तो ये तो होता है बहुत लंबा प्रोसेस। एक दूसरा प्रोसेस ये होता है, बहुत सारे स्टूडेंट आता, बहुत सारे स्टूडेंट को आता भी है, नहीं भी आता है, तो वीडियो को लास्ट तक देख लेना, क्योंकि जो आता भी है ना वो भी गलती करता है। ये तो स्टार्टिंग में एकदम नॉर्मल क्वेश्चन ले रहा हूँ, यानी कि एकदम नॉर्मल कैलकुलेशन ले रहा हूँ। लास्ट में जो कैलकुलेशन लूँगा या बीच में जो कैलकुलेशन लूँगा वो एकदम अलग हट के लूँगा, जिसमें प्लस भी होगा और मल्टीप्लाई भी होगा, हो सकता है माइनस भी आ जाए, ठीक है। तो वो वीडियो पूरा देखना, तभी आपको समझ में आएगा अच्छे अच्छे से। ये तो नॉर्मल कैलकुलेशन है, हर कोई कर लेगा जहाँ तक मैं मानता हूँ, फिर भी एक बार समझना ज़रूरी है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, इस तरीके के आपको दे रखा हो, यहाँ सभी मल्टीप्लाई में है, मतलब कि गुणा में है, ठीक है। अब ये सभी गुणा में है तो हम इसको इस प्रकार भी काट सकते हैं कि इस इनसे इस नीचे वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से, या मैं कहूँ ऊपर वाली संख्या से नीचे वाली संख्या काट सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं बात करूँ पच्चीस को काटता हूँ और पाँच से, ठीक है, पाँच से इसको काटता हूँ तो पाँच पचाम पच्चीस, और मैं इसको काट देता हूँ पाँच से पाँच सात तो पैंतीस, इस तरीके से हो जाता है, ठीक है। अब पाँच से मैं और काटना चाहता हूँ तो काट सकता हूँ, पाँच से अगर मैं इसको काटता हूँ पाँच एकम पाँच, तो ये पाँच या पंद्रह हो जाता है, ठीक है, इस तरीके से। और एक दूसरा मेथड ये होता है, चलो एक बार पहले इसको पूरा कर, कर लेते हैं इसमें, ठीक है। अब यहाँ जो सात बचा है, यहाँ तीन बचा है, यहाँ सात बचा बचा है। अब दोस्तों यहाँ मल्टीप्लाई का निशान था ना, गुणा का निशान, तो ये गुणा में है, ठीक है, याद रखना है, ध्यान रखना है आपने, ये गुणा में है। तो इसका एक रूल ये भी होता है कि आप है ना ऊपर वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से काट सकते हैं, नीचे वाली संख्या को नीचे वाली संख्या से काट सकते हैं। ऐसा नहीं करना दोस्तों, जैसे कि अगर बाईस सोच आ, सोचना कि अगर कोई कैलकुलेशन इस तरीके से आ जाए तो ऐसा नहीं कि नीचे वाले को नीचे वाले से उड़ा दिया, ऐसा नहीं करना दोस्तों, ठीक है। इतने इतने समझदार भी नहीं बनना आपको। मेरे कहने का मतलब ये है कि जो इक्वल का निशान है ना, तो इक्वल के निशान के नीचे जो ये संख्या इससे संख्या से कट सकती है तो काट देंगे, ठीक है। ऊपर वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से काट देंगे, और ये तो करते ही हैं, ऊपर वाली संख्या को नीचे वाली संख्या से काट देते हैं, या मैं कहूँ कि नीचे वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से काट देते हैं। तो दोस्तों यहाँ जैसे कि ये बचा था आप, आपके पास, अब मैं कह सकता हूँ कि ऊपर वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से काट सकते हैं अगर कट रहा है तो। सात से काटता हूँ तो सात से कट जाता है, सात से इक्कीस होता है, तीन सत्तू इक्कीस, क्योंकि मल्टीप्लाई का निशान है ना, तीन तीन गुना में सात कितना होता है, इक्कीस होता है, इक्कीस से इक्कीस कट जाता है, ठीक है। अब आपके पास क्या बच रहा है, यहाँ ऊपर आपके पास कुछ नहीं बच रहा, यहाँ नीचे भी कुछ नहीं बच रहा, तो इसका मतलब होता है कि यहाँ एक बच रहा है, क्योंकि मल्टीपल गुणा गुणांक में था तो पूरा पूरा भाग चला जाता है। तो इसका मतलब यह है कि एक बार चला गया, ठीक है, तो पूरा पूरा चला गया, यहाँ कुछ नहीं बच रहा, तो एक तो बच रहा है, यहाँ यहाँ ध्यान रखना कि एक तो बच रहा है, ठीक है, तो एक बच रहा है। इधर क्या बच रहा है, इधर आपका एक्स बच रहा है, यहाँ क्या बच रहा है, पाँच बच रहा है। देखो अब इसको मैं लिख रहा हूँ, यहाँ वैसे आपके पास कुछ नहीं बच रहा, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ एक बच रहा है, क्योंकि हमने काटा है। माइनस करते हैं तो माइनस में एक में से एक जाता है तो जीरो आ सकता है वहाँ। यहाँ गुणा भाग कर रहे हैं तो गुणा भाग में एक तो बचता है, ठीक है, तो यहाँ एक बच रहा है और नीचे भी क्या बच रहा है, एक बच रहा है, क्योंकि ऊपर एक बच रहा है नीचे एक बच रहा है, बराबर करेंगे। यहाँ क्या बच रहा है, एक्स बच रहा है, यहाँ भी एक बच रहा है। वैसे तो एक को गुणा करते हैं एक्स से तो एक्स ही आता है। कोई भी संख्या को कोई भी संख्या को एक से मल्टीप्लाई करते हैं तो वही संख्या आती है, आपको सभी को पता है, ठीक है। और नीचे क्या बच रहा है आपका, पाँच बच रहा है। तो अब क्या करते हैं, इस पाँच को वृद्धि गुणा करते हैं, इस पाँच को इधर ले जाएंगे, इस एक को इधर ले जाएंगे, तो एक का तो कोई मतलब नहीं होता, एक को तो किसी से मल्टीप्लाई करो वही संख्या आएगी। तो पाँच आपका इधर आ जाएगा, एक्स आपका यहीं रहेगा, तो x बराबर आपका क्या हो जाएगा, पाँच, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछे कि x की वैल्यू क्या है तो आपका आंसर आना चाहिए पाँच, ठीक है। फिर से बता रहा हूँ मैं आपको, एक सेकेंड देखता हूँ कितना बैक हो जाता है, जितना बैक होगा उतना बैक करने की कोशिश करेंगे। अब तो दो, दोस्तों यहाँ मेरे कहने का मतलब ये था तो उस टाइम कि जैसे नीचे वाली संख्या को नीचे वाली संख्या से काट सकते हैं, जैसे कि पाँच से मैं इसको काटना चाहूँ, पाँच एक कम पाँच, पाँच पच्चीस, क्योंकि इक्वल का निशान है दोस्तों, इक्वल का निशान है मतलब कि बराबर का निशान, तो नीचे वाली संख्या से नीचे वाली संख्या काट सकते हैं और इधर की संख्या से इधर वाली संख्या, इधर वाली संख्या से इधर वाली संख्या, ठीक है। तो अभी पाँच को भी काट सक, काटते हैं तो पाँच सत्तू पैंतीस, ठीक है ना, पाँच से काटते हैं, पाँच एकम पाँच यहाँ, तो पाँच सत्तू पैंतीस, सात पर कट गया। अब यहाँ सात है, सात से काटते हैं इसको, सात इक्कीस, तीन पर कट गया, ठीक है। इस सात से ये सात कट जाएगा। अब यहाँ क्या बच रहा है, तीन बच रहा है, तीन एक कम तीन और तीन पंचू पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ x बच रहा है, यहाँ पाँच बच रहा है, नीचे क्या बच रहा है, एक। तो किसी भी संख्या में एक से divide करते हैं या मल्टीप्लाई करते हैं, या मेरे कहने का मतलब हिंदी में कहूँ तो किसी संख्या को एक से गुणा करते हैं या भाग करते हैं तो वही संख्या आती है, तो आपको पता है, ठीक है। तो यहाँ पाँच बच रहा है, यहाँ x बच रहा है, तो x बराबर आपका क्या आ रहा है, पाँच, ठीक है। इस तरीके से अब आपको ये माइंड के अंदर calculation कर लेनी है। बहुत सारा क्या होता है कि माइंड के अंदर भी calculation कर सकते हो, नहीं भी करना चाहते हो तो इतना ज़्यादा लॉन्ग नहीं होगा, आराम से कर सकते हो।
कैलकुलेशन लॉन्ग कब हो जाती है, टफ कब होती है, तब आप इसको बिना काटे ही सीधा मल्टीप्लाई करते हो, वृद्धि गुणा करते हो, तब कैलकुलेशन लॉन्ग हो जाती है। उस कैलकुलेशन में बसना है, ठीक है, और बाकी आपकी जैसी मर्जी करे वह उस तरीके से काट देना है। याद रखना इक्वल का निशान है, यहाँ मल्टीपल का निशान है, यहाँ मल्टीपल का निशान है, तो ऊपर वाली संख्या से नीचे वाली संख्या भी कट सकती है, या मैं कहूँ नीचे वाली संख्या से जो इक्वल के बराबर में है नीचे वाली संख्या वो भी कट सकती है, ऊपर वाली संख्या से ऊपर वाली संख्या भी कट सकती है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे और बात करते हैं, जैसे और एग्जाम्पल लेते हैं। अब मैं ले लेता हूँ, कोई भी एग्जाम्पल ले लो, तो चलो कुछ भी ले लेते हैं। Seven multiply eight multiply thirty six multiply three, ठीक है, इक्वल divide बाई वन कर देता हूँ मैं यहाँ, ठीक है, और यहाँ मैं इक्वल कर देता हूँ ट्वेंटी फोर, एक सेकेंड, चौबीस मल्टीप्लाई छः मल्टीप्लाई एक्स मल्टीप्लाई थ्री और divide बाई आपका हो जाएगा टू, ठीक है। अब वही वाली बात है तो ऊपर वाली संख्या से ऊपर वाली संख्या काट सकते हैं, नीचे वाली संख्या से नीचे वाली संख्या काट सकते हैं। तो यहाँ आपको तीन नज़र आ रहा है सुंदर सा, यहाँ भी आपको तीन नज़र आ रहा है, तीन से तीन कट गया। अब छः की बात करूँ तो छः कम छः, छः से इसको काटते हैं, छः चंगा छत्तीस कट गया, ठीक है। अब छः को हम इससे भी काट सकते हैं, छः कम छः, छः चौक का चौबीस, ठीक है। अब यहाँ क्या बच रहा है, यहाँ आपका क्या बच रहा है, ओनली फोर बच रहा है, चार बच रहा है। तो चार से अब आठ भी कट रहा है ना, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, ठीक है। अब यहाँ कितना बचा, सात मल्टीप्लाई दो, सात दूनी चौदह, चौदह, एक सेकेंड, यहाँ चौदह बच रहे हैं और divide बाय आपका कितना बच रहा है, एक बच रहा है। तो एक तो लिखो चाहे मत लिखो वही बात है। यहाँ कितना बच रहा है, यहाँ एक्स बच रहा है, ठीक है। यहाँ क्या बच रहा है, एक्स बच रहा है, ऊपर सारे कट गए ना, एक्स बचा है। मल्टीप्लाई एक आएगा तो एक से किसी को मल्टीप्लाई करेंगे तो वही संख्या आने वाली है। नीचे क्या आ रहा है, दो आ रहा है। अब ये वृद्धि गुणा होता है, ये इससे गुणा होता है, ये इससे गुणा होता है, तो ये इधर जाके गुणा होगा, कितना हो जाएगा, सात सॉरी चौदह दूनी अट्ठाईस हो जाएगा। तो x का मान कितना आ जाएगा, अट्ठाईस, ठीक है। अब इसको इस तरीके से नहीं लिखना आपको, क्या करना आपको पता है कि यार यहाँ सात दूनी चौदह हो रहा है तो यहाँ दो बच रहा है, दो इससे मल्टीप्लाई होगा तो दो और मल्टीप्लाई करते हैं, सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो यहाँ क्या बच रहा है एक्स, तो एक्स बराबर अट्ठाईस, ये आपका आंसर हो जाता है। इस तरीके से आप अगर क्वेश्चन आता इस तरीके से कोई समीकरण आपकी कैलकुलेशन बन रही होती तो आपका आंसर हो जाता है अट्ठाईस। कुछ भी कैलकुलेशन बन सकती है, ठीक है दोस्तों। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक इजी सा और ले लेते हैं और फिर उसके बाद में प्लस माइनस वाला ले लेते हैं। देखो यहाँ मैं ले रहा हूँ पाँच गुणा में छः गुणा में दस और भाग दे देता हूँ साठ का। कुछ भी ले सकते हो दोस्तों, आपकी जो इच्छा है। कैल मेन तो बात है आप, आपको कैलकुलेशन सीखनी है। अभी कैलकुलेशन किस तरीके से करना है, जब कैलकुलेशन आएगी तो वही कैलकुलेशन लेनी है, तो वहाँ कुछ भी नहीं लेना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपके कैल क्वेश्चन में कैलकुलेशन बन रहा है पंद्रह गुणा में चार गुणा में आठ, वहाँ आप ले रहे हो पंद्रह गुणा में सोलह गुणा में पच्चीस, ऐसा नहीं लेना है। ये तो आप इतना तो आप भी समझदार हो। यहाँ जैसे कि मैं मान लेता हूँ एक्स, अब आपसे पूछा गया है कि आपको एक्स का मान निकालना तो किस तरीके से निकालना होगा। अब वही मैंने आपको बताया कि उस तरीके से सोल्व करना है। यहाँ दस दि, दस दिख रहा है तो जीरो से जीरो कट जाएगी, छः की बात करूँ छः कम छः पूरा कट गया, ठीक है। तो ऊपर से नीचे कट सकता है, ये आपको पता है, ठीक है। आप यहाँ इक्वल का निशान है, ये मल्टीपल में, ये भी मल्टीपल में, मतलब कि गुणांक में है, गुणा में है। तो यहाँ पाँच से इसको काट सकता हूँ, काट सकता हूँ दोस्तों, काट सकता हूँ, पाँच से कम पाँच, पाँच दिया पंद्रह, ठीक है। अब आपका जो x है वो कहाँ चला जाएगा, इधर चला जाएगा। यहाँ क्या एक है तो एक को x गुणा करेंगे, x ही आने वाला है, तो ये तो माइंड के अंदर भी हो जाना चाहिए, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं, आठ चौक बत्तीस और बत्तीस तिया कितना होता है छियानवे, तो x का मान आपके आपका कितना आ जाता है छियानवे। तो कोई भी कैलकुलेशन इस तरीके से निकाल सकते हैं। एक कैलकुलेशन और ले लेते हैं, यहाँ कंफ्यूजिंग होती है दोस्तों। देखो जैसे कि आपका कैलकुलेशन है पच्चीस गुणा में चौबीस, ठीक है, सॉरी सॉरी पच्चीस की जगह मैंने लिख दिया, एक सेकेंड, पच्चीस गुणा में चौबीस, ठीक है, डिवाइड बाई यहाँ और बढ़ा लेते हैं एक बटा तीन, ठीक है, बराबर कर लेते हैं यहाँ बारह और यहाँ मल्टीपल कर देता हूँ x प्लस पच्चीस और डिवाइड बाई कर देता हूँ मैं यहाँ दो बटा तीन। अब आपसे x का मान पूछा है, ये दोस्तों इसका मतलब क्या हो जाता है, इस तरीके से मैं लिख रहा हूँ ना, इसका मतलब ये दो बटे तीन, ठीक है, इस तरीके से दो बटे तीन। तो यहाँ आपको दिख रहा है मैंने आपको क्या बोला है, नीचे वाली संख्या नीचे वाली संख्या से कट जाती है, तो यहाँ एक बटे तीन है, यहाँ दो बटे तीन से, तो तीन से तीन कट जाएगा, ठीक है। या इस तरीके से भी होता है, आपको पता है कि ये ऊपर जाके गुणा हो जाता है, ये भी ऊपर जाके गुणा होगा, तो यहाँ गुणा में तीन आएगा, यहाँ भी गुणा में तीन आएगा, तो बराबर का निशान है तो तीन से तीन कट जाएगा। समझा रहा हूँ, फिर, फिर से समझा रहा हूँ। चलो यहाँ जैसे अगर, अगर आप नहीं काटना चाहते हो तो ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, ये तीन भी ऊपर जाके गुणा होगा, तो यहाँ तीन से ये तीन कट जाएगा इस तरीके से, ठीक है।
बट इतने समझदार हो आप कर लोगे, मैं तो ये मानता हूँ। तो यहाँ तीन से तीन कट गया। अब आपका क्या बच रहा है, यहाँ आपका बारह बच रहा है, बारह गुणा में, और इधर आ रहा है पच्चीस गुणा में चौबीस। दोस्तों यहाँ गुणा बारह गुणा में x प्लस पच्चीस है। अब दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट क्या करते हैं, यहाँ पच्चीस से पच्चीस उड़ा देते हैं। ऐसा नहीं करना दोस्तों, क्यों नहीं करना, क्योंकि यहाँ प्लस का निशान है और ये ब्रैकेट के अंदर है और मल्टीपल कौन है, बारह है, गुणा गुणा में बारह है, तो बारह अगर इसको सोल्व करते हैं तो बारह गुणा बारह गुणा में x कितना होगा, बारह एक्स प्लस में बारह गुणा में पच्चीस जो संख्या आएगी वो आएगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम नहीं कर सकते हैं। इसको क्या करना है, जो हमें गुणांक में दे रखा है ना ओनली उसको ही काटना, जो हमें बाहर दे, दे रखा है उसी को काटना, फिर सोल्व करके फिर बाद में अगर कटता है तो काटना है, ठीक है। फिर से समझा रहा हूँ, यहाँ दोस्तों आपको ध्यान देना है कि यहाँ प्लस का निशान है, ठीक है, यहाँ क्या है, प्लस का निशान है और यहाँ ब्रैकेट है, ब्रैकेट में प्लस का निशान है, ये गुणांक में कटता कब है, कब काटते हैं दोस्तों आपको पता हो, जब हम तब काटते हैं या तो आपको सेम मिल जाए। अगर यहाँ भी आपको ऐसा मिल जाता, सपोज करो यहाँ आपको मिल जाता है इसके साथ में x, इस तरीके से मिल जाता ना, तो ये गुणांक में हो रहा है, ये भी गुणांक में है, तो ये अब गुणांक में है ना तो सेम मिल जाता है ना, तो तो हम इसको काट सकते हैं x प्लस पच्चीस से x प्लस पच्चीस, ठीक है, बट हमें सेम नहीं मिल रहा है, यहाँ पच्चीस गुणा में चौबीस मिल रहा है और यहाँ प्लस मिल रहा है, यहाँ ब्रैकेट के अंदर है, तो इस तरीके से हम इसको नहीं काट सकते। हम किसको काट सकते हैं, ये गुणांक में बारह है जो बाहर है, इसको इससे काट सकते हैं। यहाँ, यहाँ तो दोनों संख्या ही गुणांक में है, तो यहाँ तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। प्रॉब्लम यहाँ क्या है, प्लस का, प्लस वाले प्रॉब्लम है। तो यहाँ मैं काटता हूँ बारह से बारह दूनी चौबीस, तो कितनी बार गया, दो बार गया, तो पच्चीस दूनी पचास हो गया, और पचास ये दो जो बच रहा है वो इधर जाके गुणा होगा, पच्चीस दूनी पचास, ये दो इधर जाके गुणा होता है, वज्र गुणा बोलते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, तो पच्चीस दूनी पचास, पचास दूनी सौ हो गया, तो सौ बराबर। अब आपका यहाँ क्या बचा, एक बचा, तो x प्लस पच्चीस हो गई, यहाँ क्या हो जाएगा, x प्लस पच्चीस, ठीक है, तो पच्चीस आपका इधर जाएगा और ये प्लस में है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, तो सौ में से पच्चीस गया पिचहत्तर, तो x का मान आपका क्या आ गया पिचहत्तर, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा पिचहत्तर। इस तरीके से क्या हो गया दोस्तों पिचहत्तर। अब आपको है ना ये भी माइंड के अंदर करना है, अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं ना तो माइंड के अंदर तो करना पड़ेगा ही। अब इसको हम हमने काटा इससे दो बारह दूनी चौबीस, दो पर गया, पच्चीस दूनी पचास, पचास दूनी सौ, सौ हो जाता है, सौ यहाँ प्लस का निशान है, यहाँ क्या आ रहा है ओनली एक ही आ रहा है, तो ये तो सेम ही आने वाला, एक को किसी से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आएगा, तो x प्लस पच्चीस, तो माइंड के अंदर हो जाना चाहिए पच्चीस इधर जाएगा, यहाँ सौ हो रहा है, इधर की इधर की साइड सौ हो रहा है, तो पच्चीस इधर जाएगा पचहत्तर, तो x का मान आपका कितना हो जाएगा पिचहत्तर। इस तरीके से आपको सोल्व करना, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा।
अगर दोस्तों समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक तो बनता है और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं।
शायद मेरे हिसाब से कंफ्यूजिंग हो रहा होगा अभी भी। जैसे कि मैं बात कर लेता हूँ छत्तीस गुणा में बारह डिवाइड बाई मैं यहाँ मान लेता हूँ, यहाँ एक्स मान लेता हूँ, चलो ठीक है। और यहाँ मैं मान लेता हूँ, यहाँ एक्स प्लस टू मान लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ मैं मान लेता हूँ बहत्तर मल्टीप्लाई छः divide by two मान लेता हूँ, चलो ठीक है। अब इसको सोल्व करना, अब आपसे पूछा कि x का मान बताना है, तो x का मान आपको निकालना है, या कोई भी आपकी कैलकुलेशन बन रही है जिसमें x का मान निकालना है, इस तरीके के कैलकुलेशन बन रहे हैं, तो अब इसको किस तरीके से काटना है आपको, वही तरीका, ऊपर वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से, नीचे वाली संख्या को नीचे वाली संख्या से। अब दोस्तों यहाँ ध्यान रखना है दोस्तों, वही वाली बात है, यहाँ प्लस का है और यहाँ यहाँ कछु ना है, यहाँ ओनली दो ही है, ठीक है। तो यहाँ इस तरीके से नहीं कटेगा, दो से दो नहीं कट सकता, क्योंकि यहाँ प्लस में है, ब्रैकेट के अंदर प्लस में है, ब्रैकेट में नहीं हो तो प्लस में है तो भी नहीं कट सकता, क्योंकि मल्टीपल में होगा तो ही कटेगा, या divide में होगा तो ही कटेगा, divide का मतलब बटे में, ठीक है। तो इस तरीके से नहीं काटना, दो को अगर आप काटो कभी बारह से, दो एक कम दो, दो छः के बारह, इस तरीके से नहीं, क्योंकि यहाँ प्लस में है दोस्तों, यहाँ मल्टीपल में है, ठीक है। तो अब इसको किस तरीके से करना है, अब आपको करना है इसको तो ऐसे कैसे रहने देना है, ऊपर वाली संख्या को जो मल्टीपल में मल्टीपल को मल्टीपल से divide कर देते हैं, या मैं कहूँ कि ऊपर वाली संख्या को ऊपर वाली संख्या से काट देते हैं, या ऊपर नीचे हम काट सकते हैं। तो छत्तीस एक कम छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर होता है, ठीक है, और दो एक कम दो, ठीक है, दो एक कम दो, ये कट गया। अब छः से काटते हैं, छः एक कम छः, छः दूनी बारह, ठीक है, तो दो बार गया। अब x plus दो और यहाँ दो आ रहा है, अब ये इधर जाएगा मल्टीपल में हो जाएगा, यहाँ क्या बच रहा है, ओनली एक बच रहा है, इधर क्या बच रहा है, दो बच रहा है, तो दो बराबर x plus दो, ठीक है। अब दो आपका इधर लेके आओगे, इधर लेके आओगे तो क्या हो जाएगा आपका, आप इधर लेके आओगे तो इधर लेके आओगे तो क्या हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा माइनस में, तो x बराबर आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा जीरो। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब कर देना।